तो यहाँ पर हम लोग आ चुके हैं NS का Daily Chart पे तो guys सबसे पहले हम लोग यह देखते हैं कि यह company अभी कौन सी trend के अंदा trade कर रही है मतलब यह company अभी up trend में है या downtrend में तो देखो guys यह company अभी अपनी 200 की moving average से उपर trade कर रही है मतलब company अभी officially up trend में है तो अभी अगर इस company की चार्ट को ध्यान से दिखा जाए तो यहां पर अप्लोग को साफ एक ascending triangle pattern दिख जाएगा So guys, simply wait for the breakout of this pattern अभी अगर इस pattern की breakout by chance नीची की तरफ हो जाता है तो simply उसके बाद अप्लोग approximately यह तक की fall expect कर सकते हो जो की एक strong support base है इस company के लिए अभी मैं यहां पर proper breakout की बात करना हूँ कि अगर by chance नीची की तरफ proper breakout हो जाता है तो उसके बाद अप्लोग approximately 360 रुपे तक की fall expect कर सकते हो from this company अभी यहां पर मैं fake out की बात नहीं कर रहा हूँ और वहीं पर अगर उपर की तरफ breakout हो जाता है तो simply retracement के बाद मतलब confirmation के बाद and stop loss लगाने के बाद आप लोग इस level के लिए एक बहुती बढ़िया swing trade plan कर सकते हो मतलब उपर की तरफ breakout होने के बाद company first यह resistance face करेगी मतलब your first target is approximately 555 to 556 रुपिस की level यह अप लोग का first target and your second target will be approximately 632 रुपिस की level approximately 633 रुपिस की level and entry अप लोग को retracement के बाद and stop loss लगाने के बाद ही लेना है अगर stop loss strict लगाना चाहते हो तो strict लगा सकते हो lose लगाना चाहते हो तो lose लगा सकते हो लेकिन stop loss लगाना भूलना मत stop loss अप लोग को जरूर लगाना है बाकि levels अप लोग के सामने है तो अगर अप लोग चाहते हो तो screenshot लेकर रख सकते हो कहीं पर note down करना चाहते हो तो वो भी अप लोग कर सकते हो तो guys that's it for this video अगले वीडियो में मिलते guys thank you for watching and guys stay safe झाल झाल झाल